नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण प्रश्नों की क्लास में। आइए साथियों प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न नंबर एक है मित्रों, प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा निदेशालय का गठन किस वर्ष हुआ था? उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा निदेशालय का गठन किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए है मित्रों 1970, ऑप्शन बी है 1972, ऑप्शन सी है 1975, ऑप्शन डी है 1973। तो प्रदेश में प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की स्थापना या गठन कब हुआ था साथियों? ये 1972 में हुआ था। कब हुआ था? 1972 में। ऑप्शन बी इस प्रश्न का राइट आंसर है। अगला प्रश्न है साथियों, प्रदेश के किस शहर में हाल ही में हॉट एयर बैलून प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? प्रदेश के किस शहर में अभी हाल ही में हॉट एयर बैलून का प्रदर्शन का प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? ऑप्शन ए है मित्रों लखनऊ, ऑप्शन बी है वाराणसी, ऑप्शन सी है कानपुर, ऑप्शन डी है गोरखपुर। तो अभी उत्तर प्रदेश के किस शहर में हॉट एयर बैलून का प्रदर्शनी आयोजन किया गया साथियों? ये बाबा विश्वनाथ की नगरी वाराणसी में। वाराणसी बहुत करंट अफेयर या अपने UP GK की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट जनपद है, क्योंकि यहाँ से मोदी जी सांसद हैं। तो इस जनपद से जितने भी आ, आपको मिलते हैं डाटा, उसको सब एक जगह कलेक्ट करके रखिए ताकि जो है इससे संबंधित कोई चीज भूले ना। यहीं पर क्या चलाया जा रहा है? गंगा विलास क्रूज, गंगा विलास क्रूज, विलास क्रूज, ठीक। और इससे वाराणसी में हॉट एयर बैलून चलाएगा, तो आप हॉट एयर बैलून के बारे में थोड़ा सा पढ़िएगा, ठीक, जानकारी इसके बारे में रखिएगा। अगला प्रश्न है, शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ब्लॉकों में बालिका शिक्षा हेतु कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना कब शुरू किया गया? शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ब्लॉकों में, जो ब्लॉक पिछड़े हुए हैं उत्तर प्रदेश जनपद में, उनके लिए बालिका, उनके उन ब्लॉकों में बालिका शिक्षा हेतु कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना कब से शुरू की गई? ऑप्शन ए है साथियों 2000, ऑप्शन बी है 2002, ऑप्शन सी है 2001, ऑप्शन डी है 2004। तो 2001 में तो मित्रों ये चल, चालू हुआ था एस एस ए सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़ें और सब बढ़ें, ठीक। और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ब्लॉकों में ये कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना की शुरुआत ये 2004 में शुरू हुआ था या गठन हुआ था इसका। कब शुरू हुआ था? 2004 में साथियों। अगला प्रश्न है, प्रदेश के किस स्थान पर अंतरराष्ट्रीय मोनोरेल प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? प्रदेश के किस स्थान पर अंतरराष्ट्रीय मोनोरेल प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? ऑप्शन ए है मित्रों लखनऊ, ऑप्शन बी है कुशीनगर, ऑप्शन सी है बहराइच, ऑप्शन डी है बरेली। तो बहराइच से याद रखिएगा होम स्टे योजना। क्या है? होम स्टे योजना योजना। और ये किसके द्वारा शुरू की गई है साथियों? ये थारू जनजाति द्वारा शुरू की गई, थारू जनजाति द्वारा।
ठीक। और प्रदेश में अंतरराष्ट्रीय मोनो रेल प्रदर्शनी का आयोजन साथियों ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में शुरू किया गया है। कहां पर? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। यहीं पर एशिया का सबसे बड़ा पार्क है, कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा पार्क कौन सा है? जानेश्वर मिश्र पार्क। ये कहां पर है? लखनऊ के गोमती नगर में है। ठीक, अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश का सबसे कम नम भूमि वाला जिला निम्नलिखित में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश में सबसे कम वेटलैंड कहां पर है, किस जिले में है? ऑप्शन ए है मित्रों बागपत, ऑप्शन बी है हाथरस, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों, ऑप्शन डी है सोनभद्र। तो सोनभद्र में तो सर्वाधिक है नम भूमि, सर्वाधिक नम भूमि, सर्वाधिक नम भूमि ये है सोनभद्र में। और सबसे कम कहां पर है साथियों? ये बागपत और हाथरस दोनों में है। कहां पर है? बागपत और हाथरस दोनों जगह पर ये सबसे कम नम भूमि जिले नम, सबसे कम नम भूमि है। और बागपत से मित्रों ये आम की एक वैरायटी बहुत फेमस है, कौन सी है? रटौल। कौन सी है? रटौल आम की एक वैरायटी जो है ये बागपत और मुजफ्फरनगर दोनों जगह से बहुत प्रसिद्ध है। ठीक, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उत्पाद के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सी नई योजनाएं शुरू करने का निर्णय लिया गया है? अभी उत्तर प्रदेश में ओडीओपी के तर्ज पर कौन सी नई योजनाएं शुरू करने की का निर्णय लिया गया है साथियों? ऑप्शन ए है एक जिला एक खेल, ऑप्शन बी है एक जिला एक आर्द्र भूमि, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो अभी ओडीओपी के तर्ज पर जैसे एक जिले में एक उत्पाद को वरीयता दी जाएगी, मान्यता दी जाएगी, तो उसी के तर्ज पर अभी उत्तर प्रदेश के अब दो नई योजनाएं चलाई गई हैं। कौन कौन? एक जिला एक खेल और एक जिला एक आर्द्र भूमि। अब पचहत्तर जिलों में पचहत्तर आर्द्र भूमियों को जो है चिन्हित किया जाएगा, उन्हें संरक्षित किया जाएगा, जिससे जो है पर्यावरण सुरक्षित रह सके। ठीक, अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश के सबसे पश्चिमी जिले को स्पर्श करने वाला राज्य निम्न में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश के सबसे पश्चिमी जिले को स्पर्श करने वाला राज्य निम्न में से कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी राज्य पहले आप जानिए, उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी राज्य साथियों कौन सा है? ये शामली है। कौन सा है? शामली है। तो शामली को स्पर्श करने वाला इनमें से कौन सा राज्य है? ऑप्शन ए है बिहार, ऑप्शन बी है हरियाणा, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो शामली को साथियों ये हरियाणा स्पर्श करता है। ठीक, और बिहार जो है मित्रों ये जो है उत्तर प्रदेश का पूर्वी जिला जो है बलिया, ये इससे जो है स्पर्श करता है। उत्तर प्रदेश का पूर्वी जिला बलिया जो है वो बिहार से बिहार को स्पर्श करता है और शामली जो है ये हरियाणा से स्पर्श होता है। ठीक, अगला प्रश्न है, राज्य में वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित जिला निम्न में से कौन सा है? उत्तर प्रदेश राज्य में वायु अपरदन से सबसे ज्यादा प्रभावित जिला कौन सा है साथियों? ऑप्शन ए है मथुरा, ऑप्शन बी है आगरा, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों, ऑप्शन डी है इटावा। तो इटावा जो है साथियों ये तो अवनलिका प्रभावित जिला है। और कौन सा है? अवनलिका प्रभावित जिला है। इटावा जो है ये सर्वाधिक अवनलिका प्रभावित जिला है, अवनलिका। और ये मथुरा और आगरा जो है साथियों ये वायु अपरदन से प्रभावित जिले हैं। किससे हैं? वायु अपरदन से प्रभावित जिले मथुरा और आगरा हैं। अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश में कपास उत्पादन के विशेष क्षेत्र निम्नलिखित में से कौन से हैं? कपास उत्पादन के क्षेत्र इनमें से कौन से हैं? ऑप्शन ए है गंगा यमुना दोआब, ऑप्शन बी है रुहेलखंड, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों और डी है इनमें से कोई नहीं। तो कपास जो है साथियों ये काली मिट्टी में पैदा होता है, काली मिट्टी। और काली मिट्टी के जो नाम है इसका दो तीन नाम है, एक नाम है इसका रेगुर मिट्टी, रेगुर मिट्टी। काली मिट्टी को क्या कहते हैं? रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। और ये प्रश्न पूछा भी जाता है कि, और कि जो है कपास किस मृदा में पाया जाता है, तो काली मिट्टी को एक नाम से और जानते हैं, उसे कपासी मृदा कहते हैं। क्या कहते हैं काली मिट्टी को? कपासी मृदा, कपासी मृदा। तो उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में यह कपास ज्यादा उत्पादन होता है साथियों? यह होता है गंगा यमुना दोआब और रुहेलखंड। तो उपर्युक्त दोनों में जो है ये पैदा होता है। अगला प्रश्न है मित्रों, उत्तर प्रदेश का चौथा तथा देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व प्रदेश के किस जनपद में स्थापित किया गया? उत्तर प्रदेश में देश का तिरपनवां और उत्तर प्रदेश का चौथा टाइगर रिजर्व किस जगह पर या किस जनपद में स्थापित किया गया है साथियों? ऑप्शन ए है लखीमपुर खीरी, ऑप्शन बी है पीलीभीत, ऑप्शन सी है चित्रकूट और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर प्रदेश का चौथा तथा देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व साथियों ये चित्रकूट में है, स्थापित किया गया है, चित्रकूट में स्थापित किया गया है। और इसका नाम क्या है मित्रों? इसका नाम है Ranipur, Ranipur tiger reserve. T R का मतलब tiger reserve. Ranipur tiger reserve जो है ये चित्रकूट में देश का तिरपनवां और उत्तर प्रदेश का चौथा स्थापित किया गया है। इसके पहले लखीमपुर में दुधवा है और पीलीभीत में पीलीभीत टाइगर रिजर्व है और एक टाइगर रिजर्व अमनगढ़ है। कौन सा है? अमनगढ़ टाइगर रिजर्व। और वर्तमान में अपने देश में टाइगरों की संख्या कितनी है साथियों? ये है उनतीस सौ सड़सठ, उनतीस सौ सड़सठ टाइगर जो हैं इस समय प्रेजेंट टाइम पे अपने देश में हैं टोटल। ठीक, अगला प्रश्न है, किसान बही योजना की शुरुआत प्रदेश में किस वर्ष किया गया? उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना की शुरुआत कब की गई थी मित्रों? तो ये किसान बही योजना की जरूरत क्यों पड़ी? ये जोतों की, जोतों आ, मतलब किसके पास कितना जोत है, जोतों की जानकारी रखने के लिए किसान बही योजना की शुरुआत की गई। किसके लिए? जोतों की जानकारी रखने के लिए, जोतों की जानकारी के लिए, जानकारी के लिए, ठीक। और अभी अपने उत्तर प्रदेश में एक डिजिट दिया गया है लैंड होल्डर के लिए कि किसके पास जो जो जमीन रहेगी उसको चिन्हित करने के लिए कि हाँ ये जमीन इनकी है, उसके लिए एक नंबर दिया गया है, जैसे आधार नंबर है वैसे एक नंबर दिया गया है, ठीक। तो किसान बही योजना कब चालू हुआ था साथियों? ये उन्नीस सौ बानवे में शुरू हुआ था। कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। और उन्नीस सौ पंचानवे में साथियों ये मिड डे मील योजना शुरू हुई थी, मिड डे मील, ठीक। मिड डे मील योजना कब शुरू हुई थी मित्रों? उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का कुल गोवंशीय पशुधन में कौन सा स्थान है? उत्तर प्रदेश के कुल गोवंशीय पशुधन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है साथियों पहला, ऑप्शन बी है दूसरा, ऑप्शन सी है तीसरा और डी है चौथा। तो कुल गोवंशीय पशुधन में ये दो हज़ार उन्नीस का आंकड़ा है साथियों। दो हज़ार उन्नीस में जो पशु गणना की गई थी, पशु जनगणना, उसी के हिसाब से ये है। तो उत्तर प्रदेश का गोवंशीय पशुधन में दूसरा स्थान है साथियों। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। और पहला स्थान मित्रों ये है वेस्ट बंगाल का। किसका है? पश्चिम बंगाल का। वेस्ट बंगाल का क्या है? फर्स्ट स्थान है गोवंशीय पशुधन में, ठीक। और दूसरे नंबर पे हम लोग हैं, लेकिन दुग्ध उत्पादन में हम लोग पहले स्थान पे हैं, ठीक। अगला प्रश्न है, लीलौर झील उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? लीलौर झील उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? ऑप्शन ए है मित्रों आगरा, ऑप्शन बी है बरेली, ऑप्शन सी है गोरखपुर, ऑप्शन डी है अयोध्या। तो अयोध्या में मित्रों दरवन झील है। क्या है? दरवन झील। दरवन झील कहां पर है? ये अयोध्या में है। और गोरखपुर में है साथियों रामगढ़ ताल, रामगढ़ ताल। और इसी ताल में शायद अभी जो है क्रूज सेवा चालू करने शुरुआत की जा रही है। सुनाई पड़ रहा है कि इस ताल में क्रूज सेवा शुरू की गई, जैसे बनारस में शुरू किया गया था अलकनंदा क्रूज, ऐसे यहाँ पर भी एक क्रूज सेवा शुरू की जाएगी। और लीलौर झील साथियों ये बरेली में है। कहाँ पर है? बरेली में है। और आगरा में मित्रों, आगरा में है कीठम ताल, कीठम ताल।
ठीक, और इसी बरेली में अभी जो है राज्य का पहला जो है, बरेली में नहीं वो राय बरेली में है, राज्य का देश का केंद्र द्वारा वित्त पोषित पहला महिला विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है। और एक विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है जो राज्य द्वारा वित्त पोषित होगा, वो गोरखपुर में बनाया जा रहा है, राज्य द्वारा वित्त पोषित महिला विश्वविद्यालय। ठीक, रायबरेली में जो बन रहा है उसका नाम इंदिरा गांधी के नाम पर होगा। ठीक, अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश के किस जिले में नहरों का सर्वाधिक विस्तार है? और विस्तार किस आधार पर? लंबाई के आधार पर उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक नहरों का विस्तार है? ऑप्शन ए है मित्रों रायबरेली में, ऑप्शन बी है बुलंदशहर में, ऑप्शन सी है जौनपुर में, ऑप्शन डी है सुल्तानपुर में। तो जौनपुर को मित्रों इसके कहते हैं पूर्व का सिराज, पूर्व का सिराज या सिराज हिंद, इसको दो नामों से जाना जाता है, पूर्व का सिराज या सिराज ए हिंद। और उत्तर प्रदेश के किस जिले में नहरों का सबसे ज्यादा विस्तार है साथियों? ये है रायबरेली में। कहां पर है? रायबरेली में। और यहीं पर अभी एक हॉकी स्टेडियम बनाया गया है, हॉकी स्टेडियम वो किसके नाम पर बनाया गया है? रानी रामपाल के नाम पर। हॉकी प्लेयर जो है, महिला हॉकी प्लेयर खिलाड़ी जो रानी रामपाल के नाम पर रायबरेली में अभी हॉकी स्टेडियम बनाया गया है। ठीक, अगला प्रश्न है साथियों, उत्तर प्रदेश के किस कवि ने सबसे लंबी उर्दू की कविता लिखकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? सोचिए, अपने उत्तर प्रदेश के हैं ये, इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, सबसे लंबी उर्दू की कविता लिखी है इन्होंने। तो इनका नाम क्या है साथियों? ऑप्शन ए है अकबर अलाहाबादी, अकबर अल्लाहाबादी, और बी है तौकीर जैदी, ऑप्शन सी है फिराक गोरखपुरी, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो उत्तर प्रदेश के किस कवि ने सबसे लंबी उर्दू कविता लिखी है? ये तौकीर जैदी ने लिखी है साथियों। ये कहाँ के निवासी हैं? ये प्रयागराज के ही निवासी हैं, इलाहाबाद के ही निवासी हैं। कहाँ के निवासी हैं? इलाहाबाद के निवासी हैं। और अकबर अलाहाबादी के ये पोते हैं, इनका रिलेशन है इनसे क्या है? ये इनके पोते हैं। ठीक, ये भी एक शायर थे, मुशायरा करते थे और लेखक थे, कवि थे, और ये इनके पोते हैं तौकीर जैदी जो है, इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, सबसे लंबी कविता लिखी है, वो भी किसकी? उर्दू की। ठीक, तो मित्र मित्रों प्रश्न हमारे इतने ही रहते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और मित्रों के साथ शेयर करिएगा। तो मिलते हैं एक अगले नेक्स्ट सेशन में मित्रों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।